दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे Envelope Distortion Tool कि Envelope Distortion Tool को यूज़ करके हम किसी भी 3D relief को मॉडिफाई करेंगे। तो दोस्तों चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग शुरू करते हैं। तो एग्जांपल के लिए हमारे पास यहाँ पे एक क्लिप आर्ट है और यहाँ पे एक सर्कल भी मैं ड्रॉ कर लेता हूँ और इस सर्कल को मैं हाफ कर दूँगा। तो मैं बीच में एक लाइन लेकर के नीचे का हिस्सा मैं ट्रिम कर देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे इस क्लिप आर्ट को यानी कि इस डिज़ाइन को हमें इस आर के अकॉर्डिंग बैंड करना है। तो यहाँ पे मैं इसको और छोटा कर देता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए हम लोग यहाँ पे दो तरीका यूज़ कर सकते हैं। पहला तरीका होगा कि हम लोग यहाँ पे जो आर का लेंथ है यानी कि इसका जो पैरामीटर है, इस पैरामीटर के अकॉर्डिंग हम इसका लेंथ दे देंगे, यानी इसका कॉपीज़ ले लेंगे। उसके बाद जब हम लोग यहाँ पे इन्वेलप टूल को यूज़ करेंगे तो बिल्कुल यहाँ पे फिट आएगा। तो दोस्तों इस आर का लेंथ देखने के लिए, इसका पैरामीटर देखने के लिए इसको सेलेक्ट करना है और राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ मिल जाएगा सबसे नीचे, इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे पैरामीटर लेंथ आपको यहाँ पे दिखाएगा। जो यहाँ पे लेंथ है उस लेंथ के हिसाब से इसका भी लेंथ कर दीजिए। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दोनों तरीका दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए मैं यहाँ पे इसका लेंथ याद कर लेता हूँ, जो कि है six seven four point seven nine seven. उसके बाद मैं इसका कॉपी कर लूँगा इस तरह से। यहाँ पे एक रेक्टेंगल लेकर के यहाँ पे वो साइज़ दे दूँगा इसका विड्थ में six seven four point seven nine seven और उसके बाद क्रिएट। देखिए यहाँ पे रेफरेंस के लिए हमने यहाँ पे रेक्टेंगल को ले लिया है और इसको यहाँ पे रखेंगे। इस रेक्टेंगल के आखिर में इसको रखेंगे इस तरीके से। राइट साइड में एक कॉपी और ले लेंगे। और दोस्तों इतना जो बच रहा है यहाँ पे, यहाँ पे एक कॉपी और ले सकते हैं। और यहाँ पे सबको सेलेक्ट करके हम इंटर प्रेस करेंगे, पेस्ट हो जाएगा। और दोबारा से मैं यहाँ पे इस रेक्टेंगल के अकॉर्डिंग इसका सेंटर पे कट ले लूँगा, यहाँ पे इस फ्लावर के सेंटर पे। अभी इतना सही है। उसके बाद मैं करता हूँ इसको इंटर और उसके बाद इस रेक्टेंगल को मैं इस तरीके से सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे करना है ज़ीरो आउटसाइड ऑफ वेक्टर, जो कि आउटर एरिया रहेगा यहाँ पे एक्स्ट्रा पार्ट वो डिलीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं दोबारा मैं यहाँ पे कुकी कटर से इसको क्लिप आर्ट में कन्वर्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद आपको आ जाना है यहाँ पे Envelope Distortion Tool, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए इस तरह से इसका सेटिंग विंडो ओपन होता है। यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा क्रिएट अ वेक्टर इन्वेलप, यानी कि आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस मिल जाता है। पहला होता है ऑटोमेटिक बाउंडिंग बॉक्स, इसको सेलेक्ट करके हम यहाँ पे करेंगे डिस्टोर। यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको नोट मिल जाएगा। इस नोट को पकड़ करके आप कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, इस तरह से, इस तरह से इसको शक्ल दे सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखिए जेड स्केलिंग मिलता है। जेड स्केलिंग में आपको चार तरीके का ऑप्शंस मिलता है। पहला होता है यहाँ पे कांस्टेंट हाइट। कांस्टेंट हाइट क्या होता है दोस्तों, ये अपने ओरिजिनल हाइट को मेंटेन करता है। अगर हम लोग यहाँ पे एवरेज स्केल कर देंगे तो ये अपने विड्थ के हिसाब से हाइट को कंट्रोल करेगा, देखिए इस तरीके से। और अगर लीनियर स्केल करेंगे तो यहाँ पे स्टार्टिंग में इसका स्केल कम होगा और इधर इसका स्केल ज़्यादा हो जाएगा, देखिए इस तरीके से। और इसको करेंगे तो सेम इसका अपोजिट होगा, स्टार्टिंग में इसका स्केल ज़्यादा रहेगा, आखिर में देखिए इस तरफ इसका स्केल कम हो जाएगा। और यहाँ पे स्केल फैक्टर में देखिए अभी हंड्रेड परसेंट है, अगर इसको फिफ्टी परसेंट करेंगे तो यहाँ पे इसका स्केल कम हो जाएगा इस तरीके से। और उसके बाद नीचे सेक्शन मिलता है कॉपीज़ का, यहाँ पे आपको मिलेगा वन और यहाँ पे मैनी, और नीचे स्पेसिफाई नंबर मिलता है जो कि हम लोग यहाँ पे नंबर ऑफ़ कॉपीज़ डाल सकते हैं। अभी हम यहाँ पे टू नंबर ऑफ़ कॉपीज़ डालेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे टू कॉपीज़ आ जाएगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से नोट दिख रहा होगा, नोट के साथ साथ यहाँ पे बीजियर हैंडल भी दिख रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे मेंटेन स्मूथ कर्व इसको टिक करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे हैंडल यहाँ से हट जाएगा, सिर्फ आपको नोट्स मिलेगा। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे करेंगे फिनिश। फिनिश करते ही यहाँ पे चेंजेस अप्लाई हो जाएगा। तो इसको मैं कंट्रोल जेड कर लेता हूँ और यहाँ फिर से मैं इन्वेलप टूल पे जाता हूँ। और दूसरा यहाँ पे देखिए मिलता है रैप अलोंग सिंगल वेक्टर। जब हम इसको सिलेक्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पे सेट कर्व का ऑप्शन आएगा। इसके लिए हमें यहाँ पे एक कर्व को सेट करना पड़ेगा, सिंगल कर्व, जो कि मैंने यहाँ पे एक आर्क बना के रखा है। तो मैं इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे सेट कर्व कर दूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मिलता है ऑटोमेटिक विड्थ, यानी कि अभी जो इसका विड्थ है वो ऑटोमेटिक लेगा, जो कि आपका ऑब्जेक्ट का विड्थ होगा। उसके बाद मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा जिसको डिस्टोर करना है। सिलेक्ट करने के बाद डिस्टोर पे क्लिक करना है। डिस्टोर पे क्लिक करते ही दोस्तों देखिए ये आर के अकॉर्डिंग इस तरीके से बैंड हो गया। अगर इसका विड्थ को कंट्रोल करना है तो हम यहाँ पे चेंज इन्वेलप पे क्लिक करेंगे। अभी देखिए यहाँ पे ऑफसेट इसका राइट साइड से था, इसको अगर आप यहाँ पे सेंटर पे करेंगे और यहाँ पे डिस्टोर पे क्लिक करेंगे तो ये सेंटर आर के सेंटर से हो जाएगा। चेंज करने के लिए आपको चेंज इन्वेलप पे क्लिक करना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे स्पेसिफाई इन्वेलप विड्थ मिलेगा। यहाँ पे अभी देखिए कोई भी विड्थ आप लोग डाल सकते हैं। मैं ट्वेंटी डालता हूँ, फिर डिस्टोर करता हूँ तो इसका विड्थ अभी देखिए ट्वेंटी हो गया। तो मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक विड्थ रखूँगा क्योंकि हमने यहाँ पे इसका साइज़ दे रखा है। अगर हम लोग इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे डिस्टोर करते हैं तो देखिए इस तरह से आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पे कॉपीज़ में स्पेसिफाई नंबर को सिलेक्ट करेंगे और इसका यहाँ पे कॉपी डालेंगे। जैसे मैं यहाँ पे थ्री कॉपीज़ डालता हूँ तो आप लोग इस तरह से कॉपीज़ डाल के देख सकते हैं कि कितना कॉपीज़ में आपका ये डिज़ाइन सही आ रहा है। तो अभी इसका देखिए मैं टेन कॉपीज़ डाल दिया है इस तरीके से। अगर इसका विड्थ कंट्रोल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आ जाना है आपको और यहाँ पे डाल देना है विड्थ, जितना भी विड्थ आपको चाहिए। और फिर से यहाँ पे कॉपीज़ में आकर के कॉपीज़ डाल दीजिए। अभी देखिए ये फाइव कॉपीज़ में सही हो गया, या फिर सिक्स कॉपीज़ मैं ले लेता हूँ। अभी देखिए सिक्स कॉपीज़ में इस तरह से ये सही लग रहा है। तो हम लोग यहाँ पे कर देंगे फिनिश। फिनिश करते ही दोस्तों ये देखिए यहाँ पे इसका चेंजेस अप्लाई हो जाएगा और इसको हम लोग इस तरह से सेलेक्ट करके इंटर प्रेस करेंगे तो ये पेस्ट हो जाएगा इस तरीके से। उसके बाद शिफ्ट के साथ मैं डिलीट करता हूँ। फिर से हम लोग यहाँ पे आएंगे इन्वेलप टूल और दूसरा यहाँ पे आपको मिलेगा रैप बिटवीन टू वेक्टर्स। इसके लिए आपको टू वेक्टर्स चाहिए तो मैं यहाँ पे वेक्टर बना लेता हूँ और इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे वेक्टर को बना लिया और मैं चाहता हूँ कि इस वेक्टर के बीच में ये मेरा डिज़ाइन रैप हो। यहाँ पे इन्वेलप टूल पे आ जाऊँगा, यहाँ पे रैप बिटवीन टू वेक्टर्स, तो पहला वेक्टर्स आपको सिलेक्ट करना है, उसके बाद सेट, सेट टू कर्व, उसके बाद दूसरा सेट बॉटम कर्व। ध्यान रखना है कि यहाँ पे दोनों वेक्टर्स का डायरेक्शन सेम दिशा में हो, यानी कि सेम डायरेक्शन में हो। इस तरीके से आपको एरो नज़र आएगा, वो चेक कर लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद करूँगा डिस्टोर। तो देखिए इस वेक्टर के अकॉर्डिंग ये यहाँ पे रैप हो रहा है। यहाँ पे देखिए इसका विड्थ ज़्यादा है। अगर हम लोग यहाँ पे रैप बिटवीन टू वेक्टर्स करते हैं तो यहाँ पे आपको विड्थ कंट्रोल करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके बीच में आप मैनुअली विड्थ दे सकते हैं। अगर विड्थ को कम करना है तो इस तरीके से आपको इसका ऑफसेट कम रखना पड़ेगा। और उसके बाद ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके फिर से डिस्टोर पे करते हैं तो देखिए इस तरह से इसका विड्थ यहाँ पे कम हो गया। और सेम आपको यहाँ पे मिल जाता है नंबर ऑफ़ कॉपीज़। आपको कॉपीज़ लेना है तो यहाँ पे कॉपीज़ हम डाल देंगे। तो हम फ़िलहाल यहाँ पे एक ही कॉपीज़ रखेंगे। उसके बाद फिनिश। फिनिश करते ही दोस्तों यहाँ पे इसका चेंजेस अप्लाई हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर दीजिए या फिर कीबोर्ड से इंटर प्रेस कीजिए, ये पेस्ट हो जाता है इस तरीके से। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। इस video में बस इतना ही। अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पे मिल जाए। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए गुड बाय।